दिल्ली विधानसभा के चुनाव नतीजों में आम आदमी पार्टी की एक बार फिर सरकार बन रही है। दिल्ली आम आदमी पार्टी के सभी बड़े नेताओं ने चुनाव में जीत दर्ज की है। वहीं बीजेपी को एक बार फिर दिल्ली विधानसभा में मात खानी पड़ी। 22 साल से दिल्ली की सत्ता का सूखा झेल रही बीजेपी के लिए इस बार किसी चमत्कार की उम्मीद थी, क्योंकि पार्टी ने इस बार का चुनाव राष्ट्रीय मुद्दों पर लड़ा था।
बीजेपी ने अपने सभी मंत्रियों, मुख्यमंत्रियों और यहाँ तक कि प्रधानमंत्री तक को चुनाव मैदान में उतारा था, लेकिन आम आदमी पार्टी की तरफ से प्रचार की कमान सिर्फ ARVIND KEJRIWAL ने संभाली थी और वह अपने पाँच सालों के काम के दम पर चुनाव मैदान में गए थे। दिल्ली में प्रचंड जीत के बाद ARVIND KEJRIWAL पार्टी ऑफिस पहुंचे और जनता का धन्यवाद दिया। ARVIND KEJRIWAL ने कहा, दिल्ली के लोगों ने संदेश दे दिया, वोट उसी को दो जो चौबीस घंटे बिजली देगा, सस्ती बिजली देगा, मोहल्ला क्लिनिक देगा। तीसरी बार जीत दिलाने के लिए दिल्ली की जनता का धन्यवाद। दिल्ली ने नई तरह की राजनीति को जन्म दिया है, इसका नाम है काम की राजनीति। यही राजनीति इक्कीसवीं सदी को आगे ले जाएगी।